हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel R D study 99 में। और इस वीडियो में हम देखेंगे कि जो सामाजिक स्तरीकरण है इसके सिद्धांत के बारे में देखेंगे और इसकी आवश्यकता के बारे में हम देखेंगे। यानी कि सामाजिक स्तरीकरण के सिद्धांत एवं आवश्यकताओं के बारे में हम इस वीडियो में देखेंगे। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो हम देखते हैं सबसे पहले कि सामाजिक स्तरीकरण के क्या सिद्धांत हैं। तो देखते हैं हम, सबसे पहले हम देखते हैं इसका प्रकार्यवादी सिद्धांत, सामाजिक स्तरीकरण का प्रकार्यवादी सिद्धांत जिसे दिया था डेविस एवं मूर ने। डेविस एंड मूर की जो पुस्तक थी एक 1945 में उन्होंने एक पुस्तक लिखी थी सम प्रिंसिपल ऑफ स्ट्रेटिफिकेशन। तो उन, उसमें उन्होंने प्रकार्यवादी सिद्धांत के बारे में बताया और उसमें उन्होंने बताया कि जो सामाजिक स्तरीकरण है वो समाज की एक बुनियादी आवश्यकता है। यदि समाज में स्तरीकरण नहीं होगा तो समाज की जो आवश्यकताएं हैं वो पूरी नहीं हो पाएंगी, क्योंकि जो समाज में वर्ग हैं, उच्च वर्ग है, निम्न वर्ग है, ये अपने अपने कार्य को अपने अपने अनुसार करते हैं। तो इसके कारण क्या होता है कि समाज में एक व्यवस्था बिल्कुल सही प्रकार से चल पाती है। यानी कि जो स्तरीकरण होता है वो समाज की बुनियादी आवश्यकता है और यदि ये सामाजिक स्तरीकरण ना हो तो समाज की आवश्यकताएं पूरी नहीं हो पाएंगी। आखिर कैसे? तो डेविस एवं मूर ने कहा कि जैसे कोई समाज है, अब समाज में कुछ ऐसे कार्य हैं जिनका होना बहुत ही आवश्यक है और अब जो ये कार्य है, अब अति आवश्यक ये कार्य है, इनका होना आवश्यक है, लेकिन सभी व्यक्ति तो इन कार्यों को नहीं कर पाएंगे। अब इन कार्यों को कौन करेगा? जिनके अंदर योग्यता होगी वही उन कार्यों को करेंगे। अब जिनके अंदर योग्यता नहीं होंगी वो इस कार्य को नहीं कर पाएंगे। अर्थात जिनको हम, जिनके पास योग्यता है वो इन कार्यों को कर रहे हैं और उनको समाज में वैसा स्थान भी मिल रहा है। यानी कि जैसे कोई उच्च पद हो गए, जैसे आईएएस हो गया या पीसीएस हो गया, इनके जो कार्य हैं वो काफ़ी इम्पोर्टेंट इनके कार्य हैं, आवश्यक कार्य हैं समाज में। और हर कोई व्यक्ति तो आईएएस नहीं बन पाएगा, पीसीएस नहीं बन पाएगा, तो उनको उतनी मेहनत भी करनी पड़ेगी वहाँ तक पहुँचने के लिए। यानी कि उनको एक योग्यता का, योग्यता प्राप्त करनी पड़ेगी, योग्यता होगी तभी वो उस पद तक पहुँच पाएंगे। अब यदि वो इस पद पर बैठेंगे तो उनका स्थान भी वहाँ पे बना रहेगा, मतलब ऊंचा स्थान उनको मिलेगा, उनकी सैलरी ज़्यादा होगी। अब इसकी तुलना यदि हम करें कि जिसके पास यहाँ तक पहुँचने की योग्यता नहीं थी, अगर हम उनका मूल्यांकन करें तो वो इनसे नीचे रह रहते हैं, तो इस कारण से वहाँ पे हमें सामाजिक स्तरीकरण हमें देखने को मिलता है। तो जो उदाहरण के लिए हम ले लें कि ग्रुप ए का पद है और एक ग्रुप डी का पद है, यानी कि जो आईएएस हो गए वो ग्रुप ए के पद में आते हैं, ग्रुप डी के पद में कोई अन्य जो वर्ग आते हैं, मतलब कि ग्रुप डी से। तो जो ग्रुप ए तक पहुँचने में उनको कुछ योग्यता चाहिए। अब सभी के अंदर तो वो योग्यता होती नहीं है कि वो ग्रुप ए तक पहुँच पाए। अब ग्रुप ए तक पहुँचने के लिए उन्हें उतनी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, उतना उन्हें पढ़ाई करनी पड़ेगी, तो उतनी उनको मेहनत करनी पड़ेगी। तो उनका क्या होगा कि समाज में एक स्तर ऊँचा बन जाएगा, उनकी सैलरी ज़्यादा होगी। तो इसके अगर तुलना अगर हम ग्रुप डी से करें तो अब ग्रुप डी वाले में उतनी मेहनत नहीं की होगी उन्होंने, जिस कारण वो ग्रुप डी के पद पे आए। तो उनका अगर हम सैलरी देखें तो सेल, सैलरी में भी हमें एक विभाजन हमें देखने को मिलता है और जो समाज में हमें उनका स्थान हमें देखने को मिलता है उसमें भी हमें एक विभाजन हमें देखने को मिलता है। तो ये था प्रकार्यवादी सिद्धांत, जिसे दिया था डेविस एवं मूर ने। उसके बाद आते हैं हम संघर्षवादी सिद्धांत में, जिसे दिया था कार्ल मार्क्स ने। अब कार्ल मार्क्स ने बोला कि जो समाज है, समाज में मुख्य रूप से दो वर्ग होते हैं, एक पूंजीपति वर्ग होता है और एक श्रमिक वर्ग होता है। और जो पूंजीपति वर्ग होता है वो उसका मतलब कि समाज में ज़्यादा क्लास हो, ऊपर होता है, और जो श्रमिक वर्ग होता है इसका थोड़ा सा मतलब स्थान नीचे होता है। तो उन्होंने बोला कि जो पूंजीपति वर्ग होता है उनका जो आधिपत्य होता है वो श्रमिक वर्ग के ऊपर होता है, वो शासन करते हैं एक प्रकार से पूंजीपति वर्ग के ऊपर। तो ये क्या करता है कि जो संघर्षवादी सिद्धांत है वो समाज में एक प्रकार का विभाजन लाता है, पूंजीपति वर्ग के बीच और श्रमिक वर्ग के बीच एक विभाजन लाता है। तो ये बोला था संघर्षवादी सिद्धांत में कार्ल मार्क्स जी ने। जो पूंजीपति वर्ग होता है यानी कि जो उत्पादन के साधन होते हैं उन पर इनका पूर्ण नियंत्रण होता है, और जो श्रमिक वर्ग होते हैं वो कार्य करते हैं। इसी कारण जो श्रमिक वर्ग होता है इनके ऊपर पूंजीपति वर्ग का आधिपत्य रहता है। तो ये था संघर्षवादी सिद्धांत जो बोलता है कि ये समाज में एक विभाजन लाता है। और अब हम देखते हैं मैक्स वेबर का सिद्धांत, यानी कि संपत्ति एवं संपत्तिहीन का सिद्धांत। अब जैसे हमें नाम से ही पता चल रहा है संपत्ति व संपत्तिहीन, यानी कि जिसके पास ज़्यादा संपत्ति होगी उसके पास ज़्यादा उसका समाज में स्थान ऊपर होगा, उससे उतनी ज़्यादा रिस्पेक्ट मिलेगी, आदर उन्हें उन, उनका ज़्यादा आदर होगा, सम्मान मिलेगा। इसकी तुलना यदि हम संपत्तिहीन वर्ग से करें तो इनको मतलब इनका स्थान समाज में उतना अच्छा नहीं होता है। तो ये बोला था मैक्स वेबर ने। ये भी उसी प्रकार है जैसे कि संघर्षवादी सिद्धांत था, पूंजीपति वर्ग और श्रमिक वर्ग, ये उनके बीच में विभाजन ला रहा था। तो ये भी एक प्रकार का विभाजन ला रहा है, संपत्ति व संपत्तिहीन, संपत्ति वालों को ज़्यादा यहाँ पे रिस्पेक्ट मिल रही है, संपत्तिहीन को ज़्यादा मतलब कि कम रिस्पेक्ट मिल रही है। तो ये था मैक्स वेबर का सिद्धांत, संपत्ति व संपत्तिहीन का। अब हम देखते हैं कि जो सामाजिक समापन का सिद्धांत था, इसे दिया था फ्रैंक पार्किन ने।
अब फ्रैंक पार्किन ने बोला कि जो समाज में स्तरीकरण का जो आधार है वो उनका व्यवसाय है, उनका ऑक्यूपेशन है या उनका जो पेशा है वही स्तरीकरण का आधार है। क्योंकि जैसे हमें देखने को मिलता है कि समाज में हम जिसका व्यवसाय बड़ा होता है उसको, या जैसे कोई बिजनेसमैन हो गया, जैसे अंबानी जी हो गए, इनका जो समाज में स्तर है वो कुछ अलग ही यहाँ पे इनका स्तर है। और जो इसकी तुलना यदि हम सिंपल किसी व्यक्ति से करें, मजदूर से करें, तो हमें साफ साफ दिखाई देता है इनके बीच में जो विभाजन होता है। उदाहरण के लिए यदि हम ले लें, डॉक्टर ले लें, वकील ले लें, तो इनको क्या होता है कि समाज में अधिक सम्मान इनको मिलता है, ज़्यादा इज्जत इनकी होती है। अगर इसकी तुलना में हम देखें कि जो लेबर क्लास होता है, मजदूर वर्ग हो गए, तो इनका उतना अच्छा इनको सम्मान नहीं मिलता है जितना कि डॉक्टर और वकील को मिलता है। तो ये था सामाजिक समापन का सिद्धांत फ्रैंक पार्किन का, जो बोलते हैं कि जो समाज में स्तरीकरण का आधार है वो क्या है, वो पेशा है, वो व्यवसाय है। इसके अतिरिक्त हमें एक सिद्धांत और हमें देखने को मिलता है, वो है विलासी वर्ग का, विलासी वर्ग का सिद्धांत, जिसे दिया था वेबलर ने। अब वेबलर ने बोला कि जो विलासी वर्ग है, अब समाज में एक विलासी वर्ग हो गया और एक वो वर्ग होता है जो विलासपूर्ण नहीं होता है, जिन्हें कि अपनी रोटी भी बड़ी मुश्किल से उनको मिलती है। तो क्या करते हैं कि जो विलासी वर्ग होते हैं उनके पास संपत्ति ज़्यादा होती है, वो नई नई चीज़ों को खरीदते हैं और दिखाते हैं कि मतलब कि विलासी, मतलब कि वो विलास करते हैं, उनका भोग करते हैं। ले, लेकिन जो विलासी जिसके पास इतनी सारी चीज़ें नहीं है, संपत्ति नहीं है ज़्यादा, तो ये भी उनके बीच में एक विभाजन लाता है। तो ये था उनका विलासी वर्ग का सिद्धांत, जो कि था वेब, वेबलर का, यानी कि जो विलासी वर्ग होते हैं उनके पास संपत्ति ज़्यादा होती है, जो विलासीपूर्ण नहीं होते हैं उनके पास संपत्ति कम होती है। तो ये उनका सिद्धांत था। अब हम देखते हैं कि जो सामाजिक स्तरीकरण है इसकी क्या आवश्यकताएं हैं। अब यदि हम सामाजिक स्तरीकरण की आवश्यकताएं देखें तो आवश्यकता से क्या होगा कि स्तरीकरण से क्या हो रहा है कि समाज बढ़ रहा है, उच्च स्तर में बढ़ रहा है, नीच स्तर में बढ़ रहा है। तो इससे क्या होता है कि जो निम्न क्लास के लोग होते हैं, मतलब निम्न वर्ग के लोग होते हैं, इसमें एक भावना जागृत होती है अपने स्टेटस को ऊपर करने की, अपनी स्थिति को ऊंचा करने की, या समाज में सम्मान पाने की इनमें इच्छा होती है, सम्मान पाने की इच्छा होती है। तो <coughs> ये क्या करते हैं कि जो सामाजिक स्तरीकरण है वो क्या करता है कि प्रत्येक व्यक्ति को पद पाने की एक इच्छा उसमें लाता है, अपने स्तर को ऊंचा करने की इच्छा जागृत करता है, जिसके कारण वो मेहनत करता है और कई कार्यों से अपने स्तर को ऊंचा करता है, ऊंचा करता है। तो ये था कि प्रत्येक व्यक्ति को पद पाने की इच्छा सामाजिक स्तरीकरण से उत्पन्न होती है। इसके बाद आते हैं हम कि पद के अनुसार भूमिका निभाने में। अब देखिए कि सामाजिक स्तरीकरण में क्या होता है कि जो आ, किसी को कोई पद मिल गया तो उसके अनुसार अपनी भूमिका को निभाता है, उसके अपने पद के अनुसार ही बिहेव करता है। जैसे हम उदाहरण के लिए ले लें कि एक आईएएस का अलग ही एटीट्यूड होता है और जो थोड़ा सा निम्न क्लास हो गया उनका अलग एटीट्यूड होता है। तो ये था सामाजिक उसका मतलब कि पद के अनुसार अपने कार्य को बनाए रखते हैं। जैसे कि हम बोल सकते हैं कि विद्यालय में यदि हम देखें तो स्कूल में क्या होता है कि एक अलग सा वहाँ पे हमें देखने को मिलता है। वहाँ पे टीचर्स का अलग ग्रुप हो गया या वहाँ पे जो क्लर्क हो गए उनका अलग ग्रुप होता है या स्वीपर हो गए उनका अलग ग्रुप होता है। तो इस कारण से वहाँ पे पद के अनुसार अपना भूमिका उनको हमें देखने को मिलती है। तो ये था दोस्तों। तो यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना।